एक्टर और फिल्ममेकर नीरज वोरा का गुरुवार को निधन हो गया। वो चौवन साल के थे। उन्होंने हेरा फेरी जैसी कॉमेडी फ़िल्में बनाई। वो कई फ़िल्मों में कॉमिक रोल भी किया। नीरज अंतिम समय में आर्थिक तंगी से गुजर रहे थे। पिछले एक साल से वो कोमा में थे। केवल उनकी आँखें हिलती थीं। उनके परिवार में को नहीं था। इस मुश्किल घड़ी में उनका साथ 18 साल पुराने जिगरी दोस्त फिरोज नाडियाडवाला ने दिया। फिरोज नाडियाडवाला ने निधन के बाद बताया कि आखिरी पलों में नीरज की कैसी हालत थी। शुक्रवार के दिन तक सब सही था। आँखों से रिस्पॉन्स भी दे रहा था, लेकिन अचानक से हालत खराब हुई। वो मेरे लिए काफी खास है क्योंकि हमारी दोस्ती 18 साल से ज्यादा की है। हाँ और ना का जवाब भी देता था। दिमाग भी एक्टिव हो गया था। मेरे लिए तो सगे भाई से भी बड़ा था। बस उसका बात करना ही बाकी रह गया था। उसके घर में कोई नहीं था। उन्होंने फिर हेरा फेरी को डायरेक्ट किया था, जिसे दर्शकों ने बहुत पसंद किया था। वो हेरा फेरी तीन भी बनाना चाहते थे, लेकिन बीमारी की वजह से ऐसा संभव नहीं हो पाया। फिर हेरा फेरी में उन्होंने गेस्ट अपीयरेंस भी दिया था। इसके अलावा उन्होंने खिलाड़ी चार सौ बीस, रन भोला रन, फैमिली वाला जैसी फ़िल्मों को भी डायरेक्ट किया था। डायरेक्टर के अलावा वो राइटर भी थे। उन्होंने रंगीला, अकेले हम अकेले तुम, ताल, जोश, बदमाश, चोरी चोरी चुपके चुपके, आवारा पागल दीवाना जैसी फ़िल्मों के संवाद लिखे थे। उन्होंने मन, बोल बचन, रंगीला, विरासत सहित करीब तेईस फ़िल्मों में एक्टिंग की थी। उन्हें हेरा फेरी के लिए screen award for best screenplay और बेस्ट डायलॉग भी मिला था। आपको बता दें कि पिछले साल अक्टूबर में उन्हें हार्ट अटैक और ब्रेन स्ट्रोक आया था। इसके बाद उन्हें दिल्ली स्थित एम्स में एडमिट कराया गया था। वहां वो कोमा में चले गए थे। उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया था। एम्स से उन्हें उनके दोस्त फिरोज नाडियाडवाला के घर शिफ्ट कर दिया गया था। फिरोज ही उनकी सारी ज़िम्मेदारी उठा रहे थे। फिरोज ने जुहू स्थित अपने घर बरकत विला के एक कमरे को आईसीयू में बदल दिया था।